नमस्कार दोस्तों, मैं मास्टर op_legha आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with op sir की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम Rajasthan के लोक संत शुरू करने जा रहे हैं और जिसमें सबसे पहले हम जाम्भोजी को पढ़ेंगे। तो दोस्तों आइए आप ध्यान दीजिए, हम कर रहे हैं शुरू जाम्भोजी को। जाम्भोजी का जन्म सबसे पहले ध्यान दीजिए, जाम्भोजी का जन्म कहाँ हुआ था? पीपासर नागौर में। जाम्भोजी का जन्म पीपासर नागौर के अंदर हुआ था और कब हुआ? चौदह सौ इक्यावन ईस्वी के अंदर। चौदह सौ इक्यावन ईस्वी अर्थात विक्रम संवत पूछे तो कब क्या करना है? विक्रम संवत पंद्रह सौ आठ के अंदर। भाद्रपद कृष्णा अष्टमी, भाद्रपद कृष्णा अष्टमी को अर्थात जन्माष्टमी को जाम्भोजी का जन्म हुआ था। जाम्भोजी का वंश क्या था? पंवार राजपूत वंश। ये भी आप ध्यान रखना, पंवार राजपूत वंश। जाम्भोजी के पिताजी का नाम लोहट जी पंवार था। क्या था? लोहट जी पंवार था। और जाम्भोजी की माता का नाम हंसा देवी था। और जाम्भोजी को विष्णु जी का अवतार माना जाता है। जाम्भोजी को विष्णु जी का अवतार माना जाता है। इस बात का विशेष ध्यान देना, ये परीक्षाओं के अंदर पूछा जाता है सवाल। जाम्भोजी ने उनतीस नियम चलाए थे, बीस और नौ कितने? बीस और नौ कितने हो गए? उनतीस। तो जाम्भोजी ने उनतीस नियम चलाए थे और इस बीस और नौ इस आधार पर ही इसकी इनके संप्रदाय इनके संप्रदाय का नाम विश्नोई सम्प्रदाय नाम पड़ा। ठीक है, विश्नोई यानी बीस और नौ, बीस और नौ को क्या कहा जाता है? विश्नोई। ठीक है, तो विश्नोई सम्प्रदाय के अंदर वैष्णव धर्म, जैन धर्म, इस्लाम धर्म, इन तीनों धर्मों की शिक्षाओं का समन्वय किया गया है। अर्थात ये जो उनतीस नियम बनाए गए हैं ये इन तीनों धर्मों का सार है। ठीक है दोस्तों, और कहते हैं कि जाम्भोजी कबीर जी से भी प्रभावित थे, तो कबीर से प्रभावित। ठीक है दोस्तों, जाम्भोजी ने अपनी प्रथम पीठ कहाँ स्थापित की? संभराथल। संभराथल जो कि बीकानेर के अंदर आया हुआ है, यहाँ पर जाम्भोजी ने अपनी प्रथम पीठ स्थापित की। और दोस्तों ये प्रथम पीठ कब स्थापित की? कार्तिक कृष्णा अष्टमी को। ये भी आप ध्यान रखना, कार्तिक माह और कृष्णा अष्टमी को विक्रम संवत पंद्रह सौ बयालीस और ईस्वी सन पूछे तो चौदह सौ पिचासी। तो विक्रम संवत और ईस्वी सन दोनों का आप ध्यान रखना। जाम्भोजी ने एक मंत्र दिया था, मंत्र क्या था? विष्णु विष्णु तू भण रे प्राणी।
विष्णु विष्णु भण रे प्राणी। ठीक है दोस्तों, तो इस मंत्र का भी आप ध्यान रखना। विश्नोई धर्म के अंदर पवित्र पशु किनको माना जाता है? हिरण को विश्नोई समाज पवित्र पशु मानते हैं। और इसमें ही हिरण में भी काले हिरण को विशेष रूप से ध्यान देना, काले हिरण को कृष्ण का अवतार माना जाता है, इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखना। यानी ये हिरण के छोटे बच्चे को अपने खुद के बच्चे को कैसे पालते हैं, ऐसे हिरण के बच्चे को पालते हैं। अगर मान लो हिरण के बच्चे की मृत्यु हो जाती है तो उनका अंतिम संस्कार भी जैसे अपने बच्चे का करते हैं वैसे ही हिरण के बच्चे का भी करते हैं, इसका भी आप ध्यान रखना। और विश्नोई समाज पवित्र वृक्ष किनको मानते हैं? खेजड़ी को, इसका विशेष ध्यान देना। और खेजड़ी वृक्ष के कारण ही खेजड़ली का बलिदान प्रसिद्ध है। जो खेजड़ली गांव कहाँ आया हुआ है? जोधपुर के अंदर। ठीक है, तो खेजड़ली गांव के अंदर एक घटना हुई थी 12 सितंबर 1730 को। 12 सितंबर 1730 को उस समय क्या हुआ था, खेजड़ली गांव के अंदर खेजड़ियों की कटाई करना शुरू कर दिया राजा के द्वारा भेजे गए लोगों के द्वारा। तब क्या है, एक अमृता देवी विश्नोई जाति की महिला थी, ये सबसे पहले जाकर खेजड़ी के चिपक गई और बाकी इनके साथ और तीन सौ तिरसठ विश्नोई जो कि सभी खेजड़ियों को पकड़ के चिपक गए थे। तब राजा ने आदेश दिया कि अगर ये दूर नहीं हटते हैं तो इनका सिर्फ कत्ल कर दो। तो कहते हैं कि अमृता देवी सहित तीन सौ तिरसठ विश्नोई यहाँ पर शहीद हुए थे, अर्थात विश्नोइयों ने यहाँ बलिदान अपना दिया था। तो विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला, ये भी ध्यान रखना था थे। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला कहाँ लगता है? खेजड़ली गांव जोधपुर में। जाम्भोजी को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है। जाम्भोजी को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है, इसका विशेष ध्यान रखना। जाम्भोजी ने मूर्ति पूजा और तीर्थ यात्रा का विरोध किया। जाम्भोजी ने मूर्ति पूजा का विरोध किया और तीर्थ यात्रा का भी विरोध किया। विधवा विवाह का समर्थन किया, इस बात का थोड़ा विशेष ध्यान रखना। एक शब्द है साथरी, क्या शब्द है? साथरी या सथरिया, साथरी या सथरिया, वे स्थान जहां पर जाम्भोजी उपदेश देते थे, जहां पर जाम्भोजी उपदेश देते थे वे स्थान क्या कहलाते? साथरी या साथरिया। ठीक है दोस्तों, आगे दोस्तों आप ध्यान दीजिए, जाम्भोजी द्वारा लिखित ग्रंथ कौन कौन से हैं? एक तो जम्ब सागर, कौन सा है? जम्ब सागर। ठीक है दोस्तों, जम्ब सागर जिसके अंदर 120 शब्दों का संग्रह है, इसका भी आप विशेष ध्यान रखना। दूसरा ग्रंथ है जम्ब संहिता, क्या नाम है? जम्ब संहिता। और तीसरा एक ग्रंथ और है शब्दवाणी, क्या नाम है? शब्दवाणी, जिसको जम्बवाणी भी कहा जाता है, गुरुवाणी भी कहा जाता है।
वेदवाणी भी कहा जाता है, इसका भी आप ध्यान रखना। विष्णुई धर्म प्रकाश एक और ग्रंथ का नाम है, विश्नोई धर्म प्रकाश। तो इन चार ग्रंथों का विशेष रूप से ध्यान रखना, जम्ब सागर, जम्ब संहिता, शब्दवाणी, विश्नोई धर्म प्रकाश। ठीक है, ये चारों ही परीक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं, तो आप विशेष रूप से इन चारों ग्रंथों का ध्यान देना। ये जाम्भोजी द्वारा लिखित ग्रंथ है। जाम्भोजी की मृत्यु कहाँ हुई थी? मुकाम। मुकाम मुकाम के अंदर ये गांव है तालवा गांव। मुकाम के अंदर ये गांव है तालवा गांव। यहाँ पर जाम्भोजी की मृत्यु हुई, अर्थात जाम्भोजी का स्वर्गवास हुआ था, जो कि नोखा तहसील बीकानेर के अंदर पड़ता है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर जाम्भोजी का स्वर्गवास कब हुआ? पंद्रह सौ सत्तीस ईस्वी में। पंद्रह सौ सत्तीस ईस्वी में। विक्रम संवत पूछे तो पंद्रह सौ तिरानवे, पंद्रह सौ तिरानवे। और मुकाम तालवा को ही विश्नोई समाज की प्रमुख पीठ माना जाता है, इस बात का भी आप विशेष ध्यान देना। जाम्भोजी का मेला, जाम्भोजी का मेला कब लगता है? वर्ष के अंदर दो बार लगता है, वर्ष में दो बार लगता है। एक तो आश्विन, आश्विन को आसोज भी बोलते हैं, आश्विन, और एक फाल्गुन को। और इसमें ही आप विशेष ध्यान देना, आश्विन और फाल्गुन की अमावस्या को, यानी आश्विन की अमावस्या को और फाल्गुन की अमावस्या को जाम्भोजी का मेला लगता है। और मेला कहाँ लगता है? मुकाम के अंदर। मुकाम के अंदर जाम्भोजी का मेला लगता है। जाम्भोजी से संबंधित अन्य पवित्र स्थल कौन कौन से हैं, ये भी आप ध्यान देना, कई बार परीक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं। तो दोस्तों देखिए, जाम्बुलाव धाम पहला है। जाम्बुलाव धाम कहाँ आया हुआ है? जाम्बा फड़ौदी जोधपुर में। ठीक है, एक स्थान है रामड़ावास, क्या नाम है? रामड़ावास, जो कि पीपाड़ जोधपुर के अंदर आया हुआ है। और जोधपुर के अंदर ये एक स्थान और है जिसका नाम है लोहावट। ठीक है, और एक स्थान और ध्यान दीजिए, जागुल, क्या नाम है? जागुल और लालासर, ये दोनों ही स्थान बीकानेर के अंदर आए हुए हैं। जागुल और लालासर दोनों ही बीकानेर के अंदर आए हुए हैं, जो कि जाम्भोजी के पवित्र स्थल हैं। और एक स्थान और है, ध्यान दीजिए, रोट, रोट नागौर के अंदर है। और एक विशेष रूप से ये ध्यान रखना, लोधीपुर, लोधीपुर जो कि अपने राजस्थान से बाहर स्थान है, यानी उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले के अंदर आया हुआ है लोधीपुर। यहाँ पर भी जाम्भोजी का तीर्थ स्थल है, ये ध्यान रखना विशेष रूप से, क्योंकि ये राजस्थान से बाहर आया हुआ है। तो दोस्तों एक बार फिर ध्यान दीजिए, जाम्भोजी के बारे में वापिस मैं रिवीजन भी करा देता हूँ। तो जाम्भोजी का जन्म कहाँ हुआ? पीपासर के अंदर। कब हुआ? चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में। विक्रम संवत पूछे तो पंद्रह सौ आठ के अंदर। ठीक है, भाद्रपद कृष्णा अष्टमी को यानी जन्माष्टमी के दिन जाम्भोजी का जन्म हुआ। और जाम्भोजी का जन्म किस वंश के अंदर हुआ? पंवार राजपूत वंश के अंदर जाम्भोजी का जन्म हुआ। जाम्भोजी के पिताजी का नाम था लोहटजी पंवार और माताजी का नाम था हंसा देवी। अवतार किनके थे जाम्भोजी? विष्णु के अवतार माने जाते हैं। जाम्भोजी ने कुल कितने नियम बताए? उनतीस नियम, और उनतीस यानी बीस और नौ, इस आधार पर ही इनके संप्रदाय का नाम विष्णु ही पड़ा। ठीक है दोस्तों। और जाम्भोजी कबीर से भी प्रभावित थे, इसका भी ध्यान रखना। और जाम्भोजी ने प्रथम पीठ की स्थापना कहाँ की? समराथल, जो कि बीकानेर के अंदर आया हुआ है। यहाँ पर ही जाम्भोजी का ये कार्यस्थल रहा था, कार्यस्थल था। कौन सा स्थान? समराथल। ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर पीठ की स्थापना कब की? कार्तिक कृष्ण अष्टमी को, विक्रम संवत पंद्रह सौ बयालीस को, सन पूछे तो चौदह सौ पिचासी को। ठीक है दोस्तों, आगे ध्यान दीजिए दोस्तों, यानी जाम्भोजी द्वारा एक मंत्र भी कहा गया जिसका नाम है विष्णु विष्णु तू भण रे प्राणी, विष्णु विष्णु तू भण रे प्राणी। ठीक है दोस्तों, इसका भी ध्यान रखना। और विश्नोई समाज के अंदर सबसे ज्यादा पवित्र पशु किनको माना जाता है? हिरण को, जिसमें काले हिरण को विशेष रूप से ध्यान देना, काले हिरण को कृष्ण का अवतार मानते हैं ये विश्नोई। और विश्नोई समाज पवित्र वृक्ष किस सबसे ज्यादा किसको मानते हैं? खेजड़ी को। और खेजड़ी को लेकर खेजड़ी गांव के अंदर बलिदान हुआ था, जिसके अंदर अमृता देवी और तीन सौ तिरसठ विश्नोई शहीद हुए थे, जो कि विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है। कहां पर? खेजड़ली में। जाम्भोजी को पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है। जाम्भोजी ने मूर्ति पूजा एवं तीर्थ यात्रा का विरोध किया और विधवा विवाह का समर्थन किया, इसका ध्यान देना। विधवा विवाह का समर्थन किया और मूर्ति पूजा तीर्थ यात्रा का विरोध किया। ठीक है दोस्तों। साथरी या छात्रिया ये क्या है? वे स्थान जहां पर जाम्भोजी उपदेश देते थे। ठीक है दोस्तों, आगे ध्यान दीजिए दोस्तों, जाम्भोजी द्वारा रचित ग्रंथ कौन कौन से हैं? तो चार ग्रंथों का विशेष ध्यान देना, जम्ब सागर, जम्ब संहिता, शब्दवाणी, विष्णु धर्म प्रकाश। ठीक है, इन चार ग्रंथों का विशेष ध्यान देना। जाम्भोजी की मृत्यु कहाँ हुई थी? मुकाम तालवा गांव, जो कि नोखा बीकानेर में आया हुआ है। ये मुकाम तालवा ही मुख्य पीठ है, इसका विशेष ध्यान देना। और जाम्भोजी की मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह सौ सैंतीस में, विक्रम संवत पंद्रह सौ तिरानवे के अंदर। जाम्भोजी का मेला वर्ष के अंदर दो बार लगता है। कितनी बार लगता है? वर्ष में दो बार लगता है, एक तो आश्विन को और एक फाल्गुन को। आश्विन और फाल्गुन की अमावस्या को दो बार वर्ष में मेला लगता है। और मेला कहाँ लगता है? मुकाम तालवा गांव, नोखा बीकानेर में। ठीक है दोस्तों। और जाम्भोजी से संबंधित और पवित्र स्थल कौन कौन से हैं ये भी ध्यान रखना। एक तो है जाम्बोलाव धाम जाम्बा, जो कि फड़ौदी जोधपुर में आया हुआ है। और एक स्थान है रामड़ावास जो कि पीपाड़ जोधपुर में आया हुआ है। और जोधपुर में एक स्थान है लोहावट। ठीक है दोस्तों, कुछ और स्थान है जैसे जागुल लालासर, ये स्थान बीकानेर के अंदर आए हुए हैं। और एक और स्थान है रोट जो नागौर में आया हुआ है। और ये इसका विशेष ध्यान देना लोधीपुर जो कि उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले में आया हुआ है। तो दोस्तों मेरा वीडियो जाम्भोजी महाराज के ऊपर कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना और घंटी का बटन जरूर दबा देना।